नमस्कार दोस्तों 1932 में इस्थापित किया गया मावली मारवाड मीटर गेज का सेक्षन अब अमान परिवर्तन की और बढ़ रहा है इसका एक भाग नाद्वारा से लगा के देवगड लगभग 82 किलोमीटर का अमान परिवर्तन कार्य दो चरणों में किया जा रहा है वहीं जो मारवाड से लगा के देवगड का सेक्षन है वह वन विभाग के अंतरगत आने की वज़े से अभी उसका मीटर गेज की रूप में हेरिटेज लाइन की रूप में या थावत रखे जाने का निरणय लिया गया है इसक्रीन पर आप देख रहे हैं पहले चरण लावा सरदारगड से नाद द्वारा के बीच के आमन परिवर्तन की स्थिति यह अपडेट सीतराम बंजारा जी के सोजने से प्राप्त हुई है हम आप सभी की और से उनका आभार व्यक्त करते हैं यहाँ पर आप देखेंगे लावा सरदारगड इस्टेशन पर जो स्टाफ कोटरों का निर्मान है सहीत इस्टेशन बिल्डिंग का निर्मान प्लिट फार्म का निर्मान दुरुद गती से चल रहा है और उम्मी जताई हो चुका है और आगे बड़े निर्मान कारिया सिविल के उसमें अगले दो-तिन महीने में हमें दिखाई देंगे वहीं प्लेट फार्म का निर्मान किया जा रहा है और पहली नजर में यहाँ पर लग रहा है कि ओवर वीज की जगहे पर अंडर वीज के माध्यम से यात्री स्टेशन से बाहर से प्लेट फार्मों पर आ जा सकेंगे इसी के बावत यहाँ पर तैयार यहाँ प्रारंभिक तोर पर नजर आ रही है काफी महत्वपूर्ण यहाँ पहला सेक्षन है जिसका कारिया जा रहा है 82 किलोमेटर इसकी लंबाई है यहाँ पर पुराने स्टाफ क स्टेशन बिल्डिंग आदी का निर्मान कार्य किया जा रहा है सिंगल लाइन यहाँ पर ट्रेक वर्तमान में मीटर गेच का मौजूद है जिस पे किवल एक रेल गाड़ी का संचालन होता है दोनों तरफ से वहाँ आवगमन करती है और उमिजताई जा रही है इस महीने यह गाड़ी चलना बन कर सकती है क्योंकि जो कार्य है उसको बढ़ाने की आविशकता महसूस की जा रही है पहले चरण का कार्य एमेच के बिल्ड कौन के द्वारा किया जा रहा है लावा सरदार गड़ से नाद द्वारा की सेक्शन का वहीं दूसरे चरण का कार्य रचना परन्तु उसकी भी प्रगति उल्लेखनिय कही जा सकती है यह आप देख रहे है अर्थवर के संबंदित कार्य यहां पर चल रहा है अभी अर्थवर को और उच्छा किया जाए क्योंकि जो हाइट है प्लेटफार्मों की वह काफी उची जाएगी और उसके पस्चात में उस पर जो बनाया जा रहा है एक तो हमारा रेलवे गेट के पूर्वू बनाया जा रहा है आवागमन के उद्देश से वहीं जो हमारा प्लेटफार्म है इसके पास में बनाया जा रहा है वहाँ यात्रियों के आवागमन के हिसाब से बनाया जा रहा है फिलाल में यहाँ पर ओ उसी के हिसाब से यहाँ पर कार्याद चल रहा है दो प्लेटफार्म प्रारंबिक तोर पर इस इस्टेशन पर बना जाएंगे वहीं जो अन्य दूसरे इस्टेशन है किसी पर मालगाडियों से संबंदित कार्य यदी होना है तो वहाँ पर तीन प्लेटफार्म बनाये हो सकता है आने वाले समय में देवगड से मारवाड के बीच में जो हेरिटेज गाड़ी है उसका संचलन किया जाता रहे वहीं हमारे कुछ दर्श्रकों का सवाल था कि जो आगे की स्थिती है डेलवे लाइन की देवगड से बार में कनेक्ट होगी अत्वा देवगड से हरी देवगड से बार के बीच में इनके द्वारा लाइन बनाई जा सकती है यहाँ प्रोपोस्ड न्यू लाइन की फेर इस्त में सामिल हो सकती है जिसा कि हम कहते आ रहे हैं पूर्व में भी जो जानकरिया इनके द्वारा पोर्टल पे डली हुई है उसमें देवगड से बार इनका ही उल्लेक किया गया है देवगर से हरीपूर के बारे में जानकरिया केवल सोचेल मीडिया और पेपर आधी में ही देखने को मिल रही है कागजी तोर पर अधिकरत तोर पर यह किलियर नहीं हुआ है कि हरीपूर स्टिशन पर इसको जोड़ा जाएगा परंतु बार के बारे में ऐसा नहीं है जो भी सर्वेपूर्व में हुए है वह इसी के लिए किये गए है साथ ही जो हमारा वर्तमान में नक्षा जारी हुआ है अजमिर मंडल के द्वारा इसमें भी साब तोर पर देवगर से बार का ही उल्लेक है यह आप देख रहे हैं लावा सरदारगड इस्टेशन पर इस्टेशन बिल्डिंग और जो प्रशाशनिक भवन बनाया जाएगा इस्टेशन कंट्रोल के लिए इसके लिए नियुवादी का डालने का कार्य कर लिया गया है पिलर भी इसमें से उपर की तरफ बनाये जाएगे और निर्मान कार्य जल्दी ही इसका हम गती पकड़ता हुआ देखेंगे तो जैसा कि हम बता रहे हैं कि जो अलाइनमेंट है हमारा गुजरने वाला है देवगर मदारिया इस्टेशन से आगे लसानी, ताल, भीम, बाली, तारागड, जवाजा, कोबरा, कलाबार और यहां से यहां जुडने वाला है बार स्टेशन के आसफास की लोकेशन पर इसका जो प्रारमिक सर्वे हुआ है उसमें 92 किलोमेटर इस रेल्वे लाइन की लंबाई बताई गई है जिसकी लागत 1491 करोड रुपे आकी जा रही है इसमें नई जमीन का अधिकरहन की लागत भी शामिल है और इसकी जो DPR है वहां रेल्वे बोर्ड के पास में लंबीत फिलाल में चल रही है जिस पर की जो आम चुनाव होने वाले हैं इसके पस्चात नई सरकार फेसला लेगी और निश्चित तोर पर इसको स्विकरती मिल सकती है तत पस्चात ही जो अलाइनमेंट के लिए निर्मानकारे शुरू होगा उसके टेंडरों की प्रक्रिया भी शुरू की जा सकेगी इस बावत हमें जो चुनाव आ रहे हैं इनके पस्चात नई सरकार के गठन होने का इंतिजार करना पड़ेगा वहीं जो बजट है वह भी जुलाई महीने में एक बार और पेश किया जा सकता है उसमें रेलवे का मुख्य बजट पेश किया जाएगा हमारा जो नाद्वारस देवगड आमान परिवर्ता ने इसको 20 करोड रुपे का 25 करोड रुपे का अलाट्मेंट इस वर्ष हुआ था और भी बजट इसका बढ़ाया जा सकता क्योंकि कार्य अभी चेतर में पूरी प्रगती में चल रहे हैं यह आप सामने देख रहे हैं जो सरीयों का जाल दिख रहा है यह अंडर विज बनाया जा सकता है एक संभावना नजर आ रही है अभी पूरी तरह से क्लियर नहीं है जो इस्थानिय नुमाइंद है वह जो पूलिया यहाँ पर थी इस्टेशन के बगल में उसके पास में इसका निर्मान कारे किया जा रहा है तो मीध तो यही है यदि अंडर विज के माध्यम से भी आवगामन प्लेट फार्मों पे होता है तो कोई बूरी बात नहीं है वह भी काप्र सुरक्षित तरीका ट्रेक को पार करने का रहता है और जैसा कि हमने आपको बताया कि देवगड से आगे के सेक्षन के लिए जो पूरी कहानी है वहा हमारे जुन जुलाई महीने में क्लियर हो सकती है अब जो हमारे दोनों सेक्षन है दोनों में काम अच्छा चल रहा है हमने कुछ दिन पहले कुवान्थल स्टिशन की भी आमेट इस्टिशन के आगे का इलाका है वही जो ट्रेन बंद करना है देवगड से लगा के नादवरा के बीच में मीटर गेच की एक मात्र गाड़ी जो चल रही इसको 27 अपरेल से बंद किया जा सकता है इस वाबत जो आदेश है वह सोचेल मीडिया पर सरकुलेट हो रहा ह यह गन फर्म हो चुका है देवगड इस्टेशन की भी महत्वपूर्ण अपडेट प्राप्त होने वाली है इत सभी कार्यों की अपडेट पाते रहने के लिए हमारे चेनल को सब्सक्राइब जरूर करें वीडियो पसंद आया हो तो आपने मित्रों के साथ शेर करना ना भूलें आप सभी का धन्यव आप